दोस्तों, ishant sharma जो भारत का पेसर जिन्होंने हंड्रेड से ऊपर hundred five match test match खेल के तीन सौ ग्यारह विकेट लिया है और जिसका बेस्ट बॉलिंग फिगर है सेवन फोर सेवेंटी फोर, तो बहुत ही एक्सपीरियंस बॉलर है और उन्होंने टी ट्वेंटी और वनडे भी खेला है इंडिया के लिए। तो हाल ही में उन्होंने इंडिया सेलेक्टर्स के नज़र में नहीं है, वो तो अलग बात है, लेकिन उन्होंने चुन लिया है तीन ऐसी पेसर जिनको उन्होंने बताया कि ये इंडिया के लिए फ्यूचर ऑफ द पेसर हो सकता है। क्योंकि उन्होंने बताया कि शामी का धीरे धीरे एज बढ़ रहा है और बुमराह तो अभी तो रिहेबिलिटेशन में है, तो अगर उन्होंने रिकवरी करके वापस आए तो क्या पहले के माफिक उनका जो इफ़ेक्टिव रहेगा। इसलिए उन्होंने बोला जी इंडिया को रिजर्व बेंच अच्छा करना चाहिए। और फुटबॉल बोलो cricket बोलो, एक कहावत है, है ही, जिन टीम का रिजर्व बेंच जितना अच्छा है वो टीम उतना ही स्ट्रांग है। तो इसलिए उन्होंने चुना है तीन पेसर को। पहले तो उन्होंने अर्शदीप का नाम बोला, जो अर्शदीप तो हाल ही में इंडिया के लिए स्पेशल टी ट्वेंटी में बहुत ही एस्टेब्लिश कर लिया अपने आप को, उनका तो यॉर्कर बहुत ही अच्छा है। फिर उन्होंने बोला umran malik के लिए। umran malik इंडिया का स्पीड स्पीड स्टार है, उन्होंने इंडिया के लिए खेला है, लेकिन थोड़ा सा उनका लाइन लेंथ ठीक नहीं है, इसलिए उन्होंने बोला जो उसको अगर नर्सिंग किया जाए, यंग है, एक्सपीरियंस थोड़ा सा कम है, अगर उनको ठीक से नर्सिंग किया जाए तो वो फ्यूचर के लिए एक बहुत ही बड़ा एक ट्रम्प कार्ड हो सकता है। फिर उन्होंने बताया अपना दिल्ली का जो टीममेट्स mukesh kumar जो बंगाल के लिए रणजी खेलते हैं और वेस्ट इंडीज सफ़र में टेस्ट और वनडे दोनों में उनको चांस मिला है। तो उन्होंने बोला जो मुकेश तो वो तो एकदम सिंपल है, बहुत ही अच्छा आदमी है, जैसे मिट्टी का बना हुआ है, और उनको अगर आप बोलो तो सारी रात एक ही जगह में भी वो बॉल कर सकते हैं। हो सकता है आईपीएल में वो कुछ कुछ मैच में अच्छा नहीं किया है, करीब दस के करीब से रन दिया है। तो उन्होंने बोला जी ये भी देखना चाहिए था जो किस सिचुएशन में आके उन्होंने बॉल किया है। तो इस तीन पेसर के ऊपर उन्होंने पूरा नज़र रखने के लिए तो bcci शायद bcci इस मैसेज को सीरियसली लेगा, क्योंकि ईशांत का जो एक्सपीरियंस है वो सौ से ज़्यादा मैच खेला है, तो उनका तो तजुर्बा है ही और बहुत ही अच्छा है। एक टाइम तो 2008 साल में उन्होंने रिकी पॉन्टिंग के साथ उनका जो लड़ाई था वो बहुत ही रोचक लड़ाई था। तो दोस्तों जुड़े रहे चैनल के साथ, वीडियो का अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन।